नमस्कार दोस्तों, एंटीना लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं एक Derivation आपको समझाना चाहता हूँ जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो टॉपिक का नाम है vector potential A for an electric current source J, यानी जो vector potential है उसे मैं ए से रिप्रेजेंट करूँगा और वो मुझे फाइंड आउट करना है from the electric current source that is J. पहली बात तो ये आपको पता होना चाहिए कि आप vector potential a को स्टडी क्यों करते हो। पहले जो ये Derivation होगी इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग ये है कि कई बार आपको जो आपके E M waves signal antenna से रेडिएट होते हैं उसमें आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी होती है, लेकिन इस वीडियो से आपको पता लगेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए आप vector potential a अगर गिवन है तो भी आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो मैक्सवेल इक्वेशन है, डेल डॉट बी हमें पता है इक्वल टू जीरो है, डेल क्रॉस ई हमारा क्या होता है, minus curly B upon curly T. Curly upon curly T जो है इसको मैं जे ओमेगा से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, हार्मोनिक कंपोनेंट्स में कन्वर्ट कर सकता हूँ, तो माइनस जे ओमेगा, बी आपका क्या है म्यू इंटू एच, तो minus J omega mu into H भी लिखा जा सकता है। तो अब हम Derivation का जो फर्स्ट स्टेप है वहाँ से स्टार्ट करते हैं। मैक्सवेल इक्वेशंस को हमने एज ए स्टैंडर्ड स्टार्ट किया है, del dot B equal to zero. यहाँ पे जो बी है वो मैग्नेटिक फ्लक्स है। अब देखो यहाँ पे जो बी है ऑब्वियसली ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, है ना, तो इस बी को मैं डेल क्रॉस ए से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, क्योंकि किसी का भी क्रॉस प्रोडक्ट लोगे तो वो वेक्टर का ही हो सकता है। डेल क्रॉस ए रिजल्ट में भी आपको वेक्टर ही देगा, दैट इज बी। तो यहाँ पे जो बी है वो डेल क्रॉस ए है, तो इस इक्वेशन में बी की बजाय डेल क्रॉस ए हमने पुट कर दिया, तो मुझे एक ये इक्वेशन मिली। अब यहाँ पे जो मैं बी है that is mu into H, right, लेकिन यहाँ पे मैंने ए लिखा है यानी for the concern of vector potential A, तो ये लिखा B A is equal to mu into H A, ये आपकी एक स्टैंडर्ड थर्ड इक्वेशन बनी। यहाँ से एच ए हमने निकाल लिया, that is B A upon mu, okay. तो जो हमारा एच ए है वो क्या है, one upon mu B A. B A हमें पता है कि डेल क्रॉस ए आपका है, तो यहाँ पे हमने इसको यूज कर लिया। तो जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है एच ए, वो in terms of vector potential हमने यहाँ पे निकाल ली। अब हम क्या करेंगे, एक अनदर मैक्सवेल इक्वेशन लेंगे। ये मैक्सवेल इक्वेशन ली, इस रिजल्ट तक पहुँच गए। दूसरी मैक्सवेल इक्वेशन लेंगे, आगे देखते हैं, del cross E A equal to minus curly B upon curly T, curly upon curly T को जे ओमेगा से रिप्रेजेंट किया, बी को मैंने म्यू इंटू एच लिख दिया, तो ये इक्वेशन बन गई। अब देखो Del cross E A is equal to J omega मुझे पता है, म्यू इंटू एच ए, ये क्या है, बी ए, और इसको क्या लिख सकता हूं मैं, डेल क्रॉस ए, तो यानी इसकी बजाय मैंने यहाँ पे डेल क्रॉस ए लिख दिया है। आप स्टेप्स को अच्छे से समझें, Derivation आपको क्लियर हो जाएगी। अब इसके बाद इसको मैं राइट साइड लेके गया, डेल क्रॉस ई ए, यहाँ माइनस साइन है तो यहाँ पे राइट साइड पॉजिटिव हो जाएगा, J omega del cross A equal to zero. अब देखो यहाँ पे भी डेल क्रॉस है, यहाँ पे भी डेल क्रॉस है, तो डेल क्रॉस मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ से E A plus J omega A, ये टर्म आपकी यहाँ पे बची इक्वल टू जीरो। अब डेल क्रॉस समथिंग क्या होगा, डेल क्रॉस समथिंग हमेशा वेक्टर में होगा, इसका रिजल्ट भी आपको वेक्टर में मिलेगा। तो E A plus J omega A आपका एक वेक्टर बना। इस वेक्टर को हमने एज्यूम किया minus del phi E, okay, इससे रिप्रेजेंट कर दिया। तो इसकी बजाय अब हम ये फैक्टर लिखना स्टार्ट करेंगे। तो ये आ गया आपका del cross minus del phi E is equal to zero. तो यहाँ से मुझे ये पता लगा कि जो मेरा ई ए है, यानी जो मेरा vector potential a के रेफरेंस में जो मेरी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या है, this is equal to E A यहाँ से निकालूंगा मैं, तो माइनस डेल फाई ई, ये राइट साइड जाएगा माइनस जे ओमेगा ए, ये मिल गया मुझे, ठीक है। तो ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो ये वेक्टर जो पोटेंशियल है ये यहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन डेल फाई ई की वैल्यू मुझे नहीं पता। तो आगे की जो भी स्टेप्स होंगे उसमें मैं इंटेंशनली डेल फाई ई की वैल्यू निकालना चाहता हूँ, और वो वैल्यू अगर इन टर्म्स ऑफ ए आ जाए तो मेरा जो पर्पज है वो सॉल्व हो जाएगा, मेरी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो with help of vector potential मुझे मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने एक बेसिक थ्योरी यूज़ की यहाँ पे, del cross del cross A, यानी ये आपकी क्या है, एक थ्योरम है। इसको मैं कैसे रिप्रेजेंट करता हूँ, del multiply del dot A minus del square A, ये आपकी क्या है, प्रॉपर्टी है क्रॉस प्रोडक्ट्स की। अब देखो डेल क्रॉस ए को क्या लिख सकता हूँ, बी, और वो बी आपका क्या है बच्चों, mu into H A, right. तो del cross mu into H A मैंने यहाँ पे लिखा, राइट साइड आपकी एज it is रही। अब देखो म्यू आपका क्या है, कांस्टेंट, तो कांस्टेंट वैल्यू बाहर निकल जाएगी, तो म्यू बाहर आया, डेल क्रॉस एच ए ये वैल्यू यहाँ पे बची है। अब देखो मैक्सवेल की जो फोर्थ इक्वेशन है वो क्या होती है, del cross H this is equal to what, J current density plus J omega epsilon E, right. और इसको Derivation फॉर्म में क्या कैसे लिखा जाता है, current density plus curly D upon curly T, curly by curly T से जे ओमेगा, और डी को मैं क्या लिखूंगा, एप्सिलॉन इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये मैंने यहाँ पे यूज कर लिया। अब देखो यहाँ पे अब डेल क्रॉस एच की ये वैल्यू है with help of Maxwell equation. Del cross H यहाँ पे था लेकिन म्यू से मल्टीप्लाई किया तो इसको पूरे को म्यू से मल्टीप्लाई कर दो, mu into J plus J omega mu E और electric field, this is equal to right hand side आपकी एज इट इज है। अब देखो लेफ्ट हैंड साइड तो हमारी सोल्व हो गई, राइट हैंड साइड को भी अब सोल्व करेंगे। देखो भाई del multiply del dot A ये आपका एक कांस्टेंट वैल्यू देता है। ये मैंने E M F T lecture series में बता रखे हैं सारे डेल ऑपरेटर्स कि वो कैसे कैसे काम करते हैं। अगर ये कांस्टेंट है तो इसको मैंने एज्यूम कर लिया माइनस के स्क्वेयर ए, और यहाँ पे जो के है वो क्या है, के आपका एक फेज कॉन्स्टेंट्स की तरह काम करता है। तो ये हो जाएगा आपका K is equal to J omega under the root mu into E. इसका स्क्वायर कर दो आप, के स्क्वायर क्या हो गया, J square that is minus one, omega square और रूट आपका कैंसिल, तो minus omega square mu into E, ये वैल्यू आपकी आ चुकी है। तो के स्क्वायर की वैल्यू ये आ चुकी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे del multiply del dot A आपने क्या मान लिया, minus K square into A, तो इसकी बजाय अब ये वैल्यू पुट कर लो, ठीक है। और ये क्या है, माइनस डेल स्क्वायर ए, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, नेगेटिव साइन कॉमन और राइट साइड आपको भेज दो इसको। तो ये क्या बन गया आपका, del square A plus K square A, और जो नेगेटिव साइन था वो इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया, क्योंकि यानी ये नेगेटिव साइन आपका यहाँ मल्टीप्लाई कर दो तो क्या होगा, minus mu J minus J omega mu E into epsilon, mu, uh, epsilon into electric field. ये आपकी एक इक्वेशन आ गई, ठीक है। अब देखो बच्चों ध्यान से, del square A plus K square A as it is minus U into J as it is. अब ये देखो जो आपका ई है ये वाला, ये देखो ई आपको क्या मिला था, ये इस इक्वेशन का यूज कर लो, इस ई की बजाय ये वैल्यू यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, ये वैल्यू हमने सब्सटीट्यूट कर दी, del phi E plus J omega A. अब इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, लेफ्ट हैंड साइड आपकी as it is, right hand side minus mu J plus J omega mu epsilon into del phi E, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस प्लस प्लस, लेकिन J into J J square that is minus one और omega into omega omega square mu into epsilon into A, ये वैल्यू आ गई। अब देखो यहाँ पे इस वैल्यू को चेक करो ध्यान से, minus omega square mu into E क्या है, के स्क्वायर, यानी minus omega square mu into E K square है, और इंटू क्या है, ए, तो के स्क्वायर into A आपका क्या हो जाएगा, del multiply del dot A, यानी इस पूरे टर्म्स को मैं plus del into del dot A से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। यहाँ से डेल और यहाँ से जो डेल है वो कॉमन आ गया, राइट। तो ये मैंने कॉमन ले लिया, डेल डॉट ए इसकी बजाय मैंने ये लिख दिया, प्लस यहाँ पे J omega mu E into Q E मैंने ये लिख दिया, राइट। ये इक्वेशन यहाँ से बन गई। अब इसके बाद एक आइडियल कंडीशन अगर आप कंसीडर करेंगे तो ये जो पूरा कंप्लीट पार्ट है इसको जीरो के बराबर आपको पुट करना पड़ेगा, राइट। जब आप इसको जीरो के बराबर पुट करोगे तो यहाँ से आप जो क्यू, जो फाई ई है वो निकाल सकते हो। और देखो यहाँ पे मुझे फाई ई की वैल्यू ही पता करनी थी in terms of vector potential, उसके बाद मैं इलेक्ट्रिक फील्ड आसानी से निकाल सकता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसको आप राइट साइड लेके गए, नेगेटिव साइन आ गया, फाई ई आपने निकाल लिया, negative del dot A divided by J omega epsilon into mu, ये वैल्यू है। जैसे ही ये फाई ई की वैल्यू आपको मिली, ये जो आपकी स्टैंडर्ड इक्वेशन निकाली थी आपने, इस वैल्यू को इस वैल्यू में पुट कर दीजिए, आपको यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो in terms of vector potential आपको मिल जाएगी। अब ये देखिए, E A is equal to minus J omega A minus del into del dot A divided by J omega epsilon into mu, यानी जो राइट हैंड साइड है वहाँ पे आपका vector potential है और लेफ्ट हैंड साइड आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है। यही हमारा ऑब्जेक्टिव था कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो हम with help of vector potential भी निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको समझ आया होगा। आई रिपीट, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इग्नोर मत करना। Thank you so much for watching this video.